पाँच दिनों के दिवाली उत्सव में धनतेरस हिंदू धर्म के सबसे महत्वपूर्ण त्योहारों में से एक है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन भगवान धन्वंतरी और कुबेर जी की पूजा करने की परंपरा है। आइए जानते हैं धनतेरस कब है, जाने लक्ष्मी पूजा का मुहूर्त, सोना खरीदने का सही समय और धन त्रयोदशी का महत्व। धनतेरस का शुभ मुहूर्त हर साल कार्तिक माह कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को धनतेरस मनाया जाता है। पंचांग के अनुसार इस साल 10 नवंबर 2023 को दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट से धनतेरस की शुरुआत होगी और 11 नवंबर 2023 को दोपहर एक बजकर सत्तावन मिनट पर इसका समापन होगा। इसलिए उदया तिथि के अनुसार इस बार 10 नवंबर को ही धनतेरस मनाया जाएगा। अब आइए जानते हैं धनतेरस की खरीदारी का शुभ मुहूर्त। धनतेरस के दिन दोपहर दो बजकर पैंतीस मिनट से लेकर 11 नवंबर 2023 को सुबह छह बजकर चालीस मिनट तक खरीदारी का शुभ मुहूर्त बन रहा है। धनतेरस के मौके पर सोना, चांदी और बर्तन की खरीदारी बेहद शुभ मानी जाता है। सोने, चांदी और बर्तन के अलावा ऐसी और बहुत महत्वपूर्ण चीज हैं जो आप धनतेरस के दिन खरीद सकते हैं, जिससे महालक्ष्मी का वास साल भर आपके घर में बना रहेगा। अगली आने वाली वीडियो में मैं आपको ऐसी तेरह चीजें बताऊंगी जो आप धनतेरस के दिन घर में खरीद कर ला सकते हैं और जिन्हें खरीदने से आपके घर में पूरे साल बरकत रहेगी। अब जानते हैं लक्ष्मी पूजा का शुभ मुहूर्त। पंचांग के अनुसार धनतेरस में पूजा का शुभ मुहूर्त शाम पाँच बजकर पैंतालीस मिनट से शुरू होकर सात बजकर बयालीस मिनट पर समाप्त होगा। इस शुभ मुहूर्त में लक्ष्मी, गणेश, कुबेर देवता और धन्वंतरी देव की पूजा आराधना का बड़ा महत्व होता है। अगर इस दिन सच्चे मन से विष्णु अवतार धन्वंतरी और कुबेर जी की पूजा की जाए तो जीवन में कभी भी धन से जुड़ी परेशानियां नहीं आती हैं। अब जानते हैं धनतेरस का महत्व। धनतेरस क्यों मनाया जाता है? धार्मिक मान्यताओं के अनुसार धनतेरस के दिन सोना, पीतल के बर्तन आदि की खरीदारी करने से माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। धनतेरस को देवताओं के वैद्य धन्वंतरी की उत्पत्ति हुई थी, इसलिए उस दिन धन्वंतरी जयंती भी मनाई जाती है। उनके आशीर्वाद से आरोग्य का वरदान मिलता है, इसलिए धनतेरस का त्योहार पूरी प्रेम भाव से मनाना चाहिए।
अगर ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दिवाली के दिन पूजा कैसे करें, धनतेरस और दिवाली का शुभ मुहूर्त कब से कब तक रहेगा और गोवर्धन पूजा और भाई दूज कब है, इस बारे में जानने के लिए आप हमारे चैनल पर आगे आने वाली वीडियो को देखना मत भूलिएगा।